मंगल सुथ के जो आखरी चार मोती हैं मगल सुथ की जो गाता है ग्यार नंबर उसके नुसार फुटस से लोक धम्मे ही चितं यस ने कम्पती असुकंग, विर्जं खेमंग, एतंग, मंगल, मुठतमंग फुटस से का मतलब होता है लोक धम्मे ही फुटस से लोग धम्मे ही बहुत important मनकार मोती है ये 35 नमबर का मोती आपकी जो मंगल सूते उसका है फुटस से धम्मे ही का मतलब होता है लोग धम्मे ही लोग माने शरीर और धम्मे ही माने शरीर के जो नियम है जो प्रकतिन नियम बनाएं शरीर के वो और फुटस ही माने उन में कौन सी नियम है एक होता है यस और अप यस यानि कि आपको यस मिल गया आपका गुरगान हो गया मान समान मिल गया और एक आपकी बेचती हो गया आप यस मिल गया एक है लाब और हानी यानि कि आपका कुछ लाब हो गया या आपकी कुछ हानी हो गया एक है आपका निंदा या प्रसंसा किसी ने आपकी निंदा कर दी या आपकी प्रसंसा कर दी और एक है आपका या तो सुख आ गया या दुख आ गया यानि सुख दुख निंदा प्रसंसा यस अपसब और लाव और हानी ये चार प्रकार की जो चीजें हैं ये पूरी जीवन भर मनुस्य के साथ में चलती रहती हैं उसको तच करती रहती हैं, छूती रहती हैं, पर्स करती रहती हैं ये हर समय चलती हैं कहीं लाब हुआ, कहीं हानी हुई, कहीं यस हुआ, कहीं अपयास हुआ, कहीं निंदा हुई, कहीं परसंसा हो गई, कहीं पे थोड़ा सा कहीं सुखा गया, कहीं पे दुखा गया, तो ये जब आपको टश करते रहते हैं, तो इसमें आपको एक समान रहना है, ऐसा नहीं है अग वूरा जेकांकी करण लग चाहिए तो आक में लोट पर करते हैं विल्ल जो करता है। इसमें एक सांधना चाहिए न सुख को सुख माना चाहिए न दुख को दुख की जीवन में उताचराब आते रहते हैं दुख आया है तो सुख भी आएगा सुख आया है तो दुख भी आएगा ये है आपका मंगल सूत्त का 35 मनका असोकं असोकं का मतलब है आई सोक माने जो दुख में रहता है, संतर रहता है, सोरो में रहता है तो दुख में नहीं रहना चाहिए, असोक होना चाहिए हर चीज को संतर से देखना चाहिए, तो असोक होना चाहिए जिसको सोक ना हो यह है मनका नमबर 36 और विरजंग विरज का मतलब है जो रज बोलते है उसको बोलते है धूल और धूल ये कड़ इसको रज बोलते है और विरज का मतलब है बिना धूल के कड़ का याने के कोई धूल का कड़ नहीं आना चाहिए आपको हमेसा निर्मल रहना चाहिए कोई भी आपके उपर मल नहीं आना चाहिए आपके मन में कोई मल नहीं आना चाहिए निर्मल होना चाहिए विरज होना चाहिए रज माने धूल है और मल माने गंदगी है यानि निर्मल का मतलब है बिना मेल का और विरज का मतलब है बिना दूलका यह है मनका नंबर 37 और लास्ट अर्टिस है खेमंग खेमंग का मतलब है सांती को यानि सांती से सांती को तो खेमंग का मतलब है कि आपको शांत रहना चाहिए मुलकुल जीवन में कूल रहना चाहिए, संता से रहना चाहिए ये 38 बातें जो जीवन में उतार लेगा जो जीवन में धारन कर लेगा जो जीवन में अपना लेगा उसका हमेशा लाव होगा जो की इस सुत में कहा है जो मंगल मुत्तमंगा बार्वा सुत है एता दिसानी कत्वान एता दिसानी कत्वान के मतलब है ऐसे इस दिसानी में जो करेगा सबत्तम पराजिता वो सब तरफ से सरवत से ऐ पराजित रहेगा यानि उसको कोई पराजित नहीं कर सकता चारो तरफ से ऐ पराजित रहेगा सबत्त सोत्ती इती यह है जो करेगा उसका मंगल मुत्मंग होगा यानि मंगल में उत्तम होगा मंगलों में सारा उत्तम है ये मंगल सूत्र है आपने ये 38 मोती आप हमें साथ रहें जीवन में आपका कल्यान होगा धन्यवाद आपने मंगल सूत का नाम सुना होगा बड़ी-बड़ी इमोशनल पिच्चर आती है मंगल सूत के उपर इस तरही अपनी जान देने को त्यार होती है मगर जब विलिन यानी जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सूत पर हाट डाले तो हीरों को गुस्सा आजाता है जो महिला है वो आग बगुला हो जाती है उसमें सक्ति आ जाती है मेरा मंगल सूत छीना तो سमझो मेरे पती के प्रान छीन लिए ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सूत की डालते हैं ताकि मंगल सूत रबिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सुत में जो मनके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सौने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज़्यादा होती है मंगल सुत्र बेसिकली एक गले में पैनने का ऐसा एक अभुशन है एक ऐसा विभुशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और ट्रडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के बारे में आपको इसे ज़्यादा जानकरी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुर्सों के और महिलाओं के यानि के जो नर है और नारी है दौनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूड़े भी पहन सकते हैं सभी पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सुत्र बहुत कमाल की चीज़ है उसको पहनना चाहिए और अगर आप उसे पहनते भी नहीं है तो कोई बात नहीं मगर उसे मानना जरूर चाहिए उसकी practice जरूर करनी चाहिए अगर मंगल सुत को आप मानते नहीं है practice नहीं करते हैं तो सच में आपकी जान को खत्रा रहता है चाहिए आप नर हैं या नारी हैं या बच्चे हैं या पुरूस है या कोई भी आप है मंगल सुत का मतलब है जो कल्यान करे यानि मंगल और सुत्र यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत्र बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करे और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सुत्र हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सूत इन सूतों को ये सूतों लोगों का कल्यान करते थे बुद्ध की वाणी है 38 उन्होंने बताएं 38 महिलाओं के लिए पुर्सों के लिए बच्चों के लिए सबी के लिए समान है सबी के लिए बरावर है खाली महिलाओं के नहीं है मगर पुरसों ने इन नियमों पर चलना बंद कर दिया इसलिए पुरसों ने इसकी महिमा खत्म कर दी और महिलाओं को जबर जस्ती दिया गया कि तुम्हें ये मंगल सूत्र मानने पड़ेंगे तो मैं याद रहे इसलिए में तुमारे गले में यह interventions की माला यानि की 19 मोती इधर हैं मड़ी इधर है काले रग की काले मतलब काले लोग होते लिए काले है और पिले दागे का मतलब है क्योंकि बुद्ध का जो रंग मांते हैं वो भगवा कलर को पिले रंग भी बहुते देते आपको याद रहें इसलिए उनको 38 मनकों को आप गले में डाल लीजिए और बीच में एक धम चक डाल लीजिए जो बाद में आया तो आपको याद रहेगा कि यह धम की बात हैं यह उसका पिर्तीक बना जब लोगों ने उन बातों पर चलना छोड़ दिया तो खाली tradition रहे गया परंपर रहे गई लोग यह तो भूल गए कि वो मंगल क्या थे मंगल सूत क्या थे मंगल बचन क्या थे वो कौन सी कल्यानकारी बात है थी वो कौन सी good talks थी जो हमें 38 थी 38 थी अप्लाई करने थी वो गले में 38 मंद के बान के बस काम खतम हो गया और बाद में व्यापार में बदल गया जितना जिसको बड़ा मंगल सूत जो ले सकता है सुनार जो थे जो सुनकार थे उनके मजे आगे वो वहाँ अपना धंदा करने लगे और उसके हिसाब से उनके मंगल सूत बिखने लगे, फिर ट्रेडिशन बन गया, और फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड़ दिया, बेसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा तो उसका जीवन बचेगा, पती अगर नहीं चलेगा तो पती का जीवन खत्रे में रहेगा, ऐस सारे मंगासूत भगवान बुद्ने बताए हैं आप अपने फेस्बुक पे अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बुद्ध थम्सरलूं रच्छामीः घं मंसरलूं बुद्ध थम्सरलूं